हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSE Paramount में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है JSA यानी Job Safety Analysis. आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं What is JSA यानी कि JSA या JHA क्या होता है। उसके बाद Basic Steps of JSA यानी JSA के बेसिक स्टेप्स क्या होते हैं। फिर Advantages of JSA यानी JSA को करने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, और सबसे लास्ट Format of JSA। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि JSA होता क्या है। JSA का फुल फॉर्म होता है Job Safety Analysis, या इसको JHA Job Hazard Analysis भी बोला जाता है। अब बात करें हम कि JSA होता क्या है, तो JSA एक प्रोसीजर है जिसमें किसी स्पेसिफिक जॉब को एनालाइज किया जाता है और उसके हर एक स्टेप में हजार्ड्स को आइडेंटिफाई किया जाता है और उन हजार्ड्स को कंट्रोल करने के लिए, कम करने के लिए सेफ्टी प्रिकॉशंस डेवलप करते हैं। अब हम जानते हैं Basic Steps of JSA। JSA का प्रोसीजर बहुत ही सिंपल होता है और इसमें चार बेसिक स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला है select the job to be analysed, यानी कि सबसे पहले जॉब को सिलेक्ट करना है जिसका आपको एनालिसिस करना है। उसके बाद आता है break the job into steps, यानी उस जॉब को अलग-अलग स्टेप्स में ब्रेक कर देना। तीसरा है identify potential hazards in each step, यानी उस हर एक स्टेप में जो पोटेंशियल हैजार्ड्स है जिनसे एक्सीडेंट्स हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करना। और सबसे लास्ट है develop preventive measures to reduce और एलिमिनेट हैजार्ड, यानी कि उस हैजार्ड को रिड्यूस करने के लिए या एलिमिनेट करने के लिए क्या सूटेबल प्रिवेंटिव मेजर्स है उनको डेवलप करना। ये चार आपके बेसिक स्टेप्स हैं JSA को करने के। अब हम जानेंगे Advantages of JSA, यानी कि JSA करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो सबसे पहला है it helps to identify hazards and prevent accidents, यानी ये हैजार्ड्स को आइडेंटिफाई करने में और एक्सीडेंट को रोकने में मदद करता है। दूसरा है it helps in safety inspection of site, यानी साइट का सेफ्टी इंस्पेक्शन में यह हेल्प करता है। It helps in training of employees, यानी किसी साइट पे काम कर रहे एम्प्लॉयज़ को किस टाइप का ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना है उसमें JSA हेल्प करता है। उसके बाद है it helps to meet safety standards, यानी आपके साइट पे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को मेंटेन रखने में JSA हेल्प करता है। It helps in improve communications and prevent hazardous conditions, यानी साइट पे काम कर रहे सभी वर्कर्स और स्टाफ के बीच कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करता है और हैजार्डस कंडीशन को प्रिवेंट करता है। हम जानेंगे Format of JSA, यानी कि JSA का फॉर्मेट हम कैसे प्रिपेयर करते हैं और उसको कैसे फिल करते हैं। ये आपका फॉर्मेट अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग साइट पे डिफरेंट हो सकता है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है।
JSA के फॉर्मेट में सबसे पहला आता है आपका लोकेशन, यानी आप JSA को कौन से साइट पे कंडक्ट कर रहे हो। उसके बाद आता है डिस्क्रिप्शन ऑफ वर्क, यानी कि कौन से वर्क को एनालाइज करना है, कौन से जॉब को एनालाइज करना है, उसका डिस्क्रिप्शन। उसके बाद है प्रिपेयर्ड बाय, यानी कि इस JSA को कौन प्रिपेयर कर रहा है उसका नाम। नेक्स्ट आता है रिव्यूड बाय, यानी इस JSA को कौन रिव्यू कर रहा है, कौन चेक कर रहा है, उसका नाम। और नीचे आता है अप्रूव्ड बाय, यानी इस JSA को कौन अप्रूव कर रहा है। और सबसे लास्ट में है डेट एंड टाइम, यानी कि कौन से डेट में और कौन से टाइम में ये JSA प्रिपेयर किया जा रहा है उसका डिटेल। JSA के फॉर्मेट में सबसे पहले कॉलम में आता है स्टेप नंबर, दूसरे कॉलम में आता है डिस्क्रिप्शन ऑफ टास्क स्टेप। जैसे हमने देखा था Basic Steps of JSA में सेल, पहला स्टेप होता है select the job to be analyse, तो हमने यहाँ जॉब को सिलेक्ट कर लिया हॉट वर्क। उसके बाद आता है break the job into steps, यानी जॉब को अलग अलग स्टेप्स में तोड़ देना, तो दूसरे कॉलम में उसका डिस्क्रिप्शन आ जाता है। तीसरे कॉलम में पोटेंशियल हैजार्ड्स, यानी उस हर स्टेप्स में क्या क्या पोटेंशियल हैजार्ड्स है उसका डिस्क्रिप्शन। और सबसे लास्ट कॉलम में आता है कंट्रोल मेजर्स या प्रिवेंटिव मेजर्स, यानी उस हैजार्ड्स को कंट्रोल करने के लिए क्या क्या कंट्रोल मेजर्स या प्रिवेंटिव मेजर्स लेना है उसका डिस्क्रिप्शन। तो हमारा सबसे पहला स्टेप है work startup and obtaining PTW, यानी परमिट टू वर्क। इसमें क्या क्या पोटेंशियल हैजार्ड्स है, तो अनऑथराइज्ड वर्क, दूसरा इनवैलिड परमिट, तीसरा लैक ऑफ कॉम्पिटेंसी और चौथा लैक और पुअर कम्युनिकेशन। इनको कंट्रोल करने के लिए हम क्या क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, तो obtain a hot work permit before starting the job, यानी जॉब के स्टार्ट होने से पहले हॉट वर्क परमिट को ले। दूसरा, supervisor must ensure that all work activities are carried out by competent person, यानी जो भी वर्क एक्टिविटी है वो सिर्फ कॉम्पिटेंट पर्सन के द्वारा ही किया जाए। इसको कौन इंश्योर करेगा, तो सुपरवाइजर करेगा। तो उसके बाद है conduct tool box meeting and review method of statement, यानी जॉब के स्टार्ट होने से पहले टूल बॉक्स मीटिंग को कंडक्ट करें और मेथड ऑफ स्टेटमेंट को रिव्यू करें। दूसरा स्टेप है ग्राइंडिंग। इसमें क्या क्या पोटेंशियल हैजार्ड्स है, तो सबसे पहला है रोटेटिंग इक्विपमेंट स्पार्क, दूसरा है डैमेज्ड ग्राइंडिंग डिस्क, तीसरा है इलेक्ट्रोक्यूशन, उसके बाद है हाई प्रेशर एयर और फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स या आई इंजरी। इनको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, तो सबसे पहला make sure guards are fitted to all rotating parts, यानी जो भी रोटेटिंग पार्ट्स है उस सब में गार्ड्स लगा होना चाहिए। दूसरा, inspect the grinding disc prior to start the work, यानी इस वर्क को स्टार्ट करने से पहले ग्राइंडिंग डिस्क को एक बार इंस्पेक्ट कर ले, चेक कर ले।
उसके बाद है make sure that disc is compatible with the grinding machine, यानी जो डिस्क है आपका ग्राइंडिंग मशीन से कंपेटेबल होना चाहिए। Check the RPM of disc and machine, यानी जो डिस्क का आप यूज़ करने वाले हैं उसका आरपीएम और मशीन का आरपीएम चेक कर लें। प्रॉपर पीपीईज, यानी ग्राइंडिंग के दौरान क्या क्या पीपीईज है ज़रूरी है उन सब का यूज़ करें। Correct installation of grinder wheel, यानी ग्राइंडर व्हील का इंस्टॉलेशन करेक्टली करें, सही से करें। Only experience personnel to use the equipment, जो भी कॉम्पिटेंट पर्सन हो, एक्सपीरियंस पर्सन हो, वही सिर्फ ग्राइंडिंग मशीन का यूज़ करें। Wear face shield while grinding, जब भी ग्राइंडिंग वर्क आप एग्जीक्यूट कर रहे हो तो उस दौरान फेस शील्ड को यूज़ करें। Make sure an eye wash station is available nearby, eye wash station आपका आसपास में होना चाहिए, मेक श्योर कर लें। तीसरा स्टेप है गैस कटिंग। गैस कटिंग के दौरान क्या क्या पोटेंशियल हजार्ड्स है, तो सबसे पहला है बर्न्स, दूसरा है फायर हजार्ड, तीसरा है एक्सप्लोजन और चौथा है डैमेज्ड और लीकिंग सिलेंडर्स और होजेस। इनको कंट्रोल करने के लिए क्या क्या प्रिकॉशंस लें, तो सबसे पहला all cylinders to be secured, यानी जितने भी आप सिलेंडर का यूज़ करें वो सिक्योर्ड हो, सही पोजीशन में रखा हो। दूसरा hoses should be in good condition, यानी जो भी आपके होसेस हो वो सब सही कंडीशन में हो। तीसरा flashback arrester between cylinder and torch, यानी सिलेंडर और टॉर्च के बीच आपका फ्लैशबैक अरेस्टर लगा होना चाहिए। उसके बाद है ट्रेंड फायर वॉचर, यानी ट्रेंड फायर वॉचर को वहाँ पे अपॉइंट करें जहाँ पे आपका गैस कटिंग वर्क चल रहा है। Use proper PPEs, gas cutting के दौरान जो भी मैंडेटरी पीपीईज हैं उसका यूज़ करें। उसके बाद है फायर ब्लैंकेट, यानी फायर ब्लैंकेट का यूज़ करें। डिप्लॉयमेंट ऑफ एक्सपीरियंस पर्सनल, यानी जो गैस कटर हो वो एक्सपीरियंस्ड हो, स्किल्ड हो। चौथा स्टेप है वेल्डिंग। वेल्डिंग के दौरान क्या क्या हजार्ड्स का सामना करना पड़ सकता है, तो सबसे पहला है फायर, उसके बाद है बर्न, तीसरा है इलेक्ट्रोक्यूशन, उसके बाद है यूवी रेज और सबसे लास्ट है हार्मफुल गैसेस एंड फ्यूम्स। इनको प्रिवेंट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हम क्या क्या प्रिकॉशंस लेंगे, तो wear proper PPEs like leather hand gloves, apron, welding shield, goggles, यानी वेल्डिंग के दौरान जो भी मैंडेटरी पीपीईज है उनका यूज़ करें। उसके बाद है area must be free from flammable materials, यानी आपका वर्क एरिया फ्लेमेबल मटेरियल से फ्री होना चाहिए। तीसरा ensure housekeeping and good ventilation in working area, यानी वर्किंग एरिया में हाउसकीपिंग और गुड वेंटिलेशन हो, ये मेक श्योर कर ले। उसके बाद है ट्रेंड फायर वॉचर, यानी जहाँ पे वेल्डिंग वर्क चल रहा है वहाँ पे ट्रेंड फायर वॉचर को अपॉइंट करें। उसके बाद है welder must be skilled and trained, यानी जो वेल्डर हो वो स्किल्ड हो और ट्रेंड हो। All welding machine shall be earth, यानी सभी वेल्डिंग मशीन का अर्थिंग होना चाहिए। Keep fire extinguisher near welding area, यानी वेल्डिंग एरिया के आसपास फायर एक्सटिंग्विशर को रखें। तो दोस्तों ये था JSA का फॉर्मेट। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.